अब आप भी अपने मोगरे के प्लांट से काफ़ी अच्छी संख्या के अंदर फ्लावरिंग ले सकते हैं। आज हम आपको अपने इस वीडियो के अंदर बताएँगे कि मोगरे के प्लांट से मैक्सिमम से मैक्सिमम फ्लावरिंग किस प्रकार से लेनी चाहिए। तो वीडियो को पूरा देखिए, हम बताते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो के अंदर। ये जो स्क्रीन पे आप खूबसूरत से flowers के बर्ड्स देख रहे हैं, ये सारे के सारे जो फ्लावर हैं, ये खुशबू देने वाले फ्लावर हैं। और इसके अंदर मार्च के अंदर आपने किस प्रकार से किस विधि का प्रयोग करना है, कौन-कौन सी टेक्निक्स यूज़ करनी है, जिससे कि आपको आने वाले समय के अंदर, जैसे अप्रैल का समय चल रहा है, आपके प्लांट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा संख्या के अंदर फ्लावरिंग हो। तो वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को साथ के साथ लाइक और शेयर करते रहिएगा। ये जो खूबसूरत सा प्लांट आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये हमारा जो प्लांट है ये मोगरे का प्लांट है। और हम आज अपनी इस वीडियो के अंदर आपको बताएँगे कि आपने अपने मोगरे के प्लांट से काफ़ी अच्छी संख्या के अंदर फ्लावरिंग लेने के लिए किस किस चीज़ों का ध्यान रखना है और कौन-कौन सी विधि का प्रयोग करना है, जिससे कि आपके मोगरे के प्लांट के अंदर काफ़ी भर भर के और काफ़ी अच्छी संख्या के अंदर फ्लावरिंग होनी शुरू हो जाए। तो मोगरे का प्लांट बेसिकली आप सब लोग जानते होंगे खुशबू के लिए बहुत ज़्यादा फेमस रहता है। इससे काफ़ी सारे इत्र बनाए जाते हैं, काफ़ी सुगंधित चीज़ें बनाई जाती हैं, धूप बत्ती, अगरबत्ती, बहुत तरह के सेंट और बहुत तरह के पाउडर्स, बहुत तरह के तेल बनाए जाते हैं और इसके फूल का इस्तेमाल जो गजरे के अंदर भी किया जाता है। तो सबसे पहले आपने जब भी मोगरे के प्लांट को लगाना है तो इस प्रकार से आप तकरीबन तकरीबन 12 इंच के गमले का आपने उपयोग करना है। 12 इंच के गमले के अंदर इसको लगाना है प्लांट को। ये प्लांट आपको नर्सरी से इजीली अवेलेबल हो जाएगा और इसके अंदर भी दो तरह के प्लांट आते हैं, एक हाइब्रिड आता है और एक देसी मोगरे का प्लांट आता है। तो आपने देसी मोगरे का प्लांट लेना है, इसको नाइट जैस्मिन के नाम से भी जाना जाता है। और मार्च के अंदर अगर आपने पहले से ही मोगरे का प्लांट लगाया हुआ है तो मार्च के अंदर आपने क्या करना है, अपने मोगरे के प्लांट की प्रूनिंग करनी है। अगर आपका जो मोगरे का प्लांट दो साल पुराना हो चुका है तो आपने इसकी टहनियों की मार्च के अंदर प्रूनिंग करनी है। और अगर आप नया प्लांट लेकर आए हैं तो आपने 50 परसेंट इसके अंदर जो है मिट्टी जो है गार्डन सॉइल की लेनी है और 50 परसेंट ही वर्मी कंपोस्ट लेनी है। इस सबको ऐड कर कर आपने अपने इस प्लांट को लगा देना है। हमने अपने मोगरे के प्लांट की मार्च के अंदर प्रूनिंग करी थी और इसकी जो रूट्स की भी ट्रिमिंग करी थी और उसके बाद का रिजल्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो अब हम बात करेंगे कि इससे मैक्सिमम टू मैक्सिमम फ्लावरिंग किस प्रकार से लेनी है। तो बताते हैं आपको किस प्रकार से आपने जो सबसे पहले तो आपने जो इसके अंदर जो मिट्टी का इस्तेमाल करना है, दो मिट्टी मिट्टी का इस्तेमाल करना है प्लांट के दोबारा से अगर आप रिपोर्ट कर रहे हैं अपने प्लांट को तो आपने इसके अंदर दो मिट्टी मिट्टी का इस्तेमाल करना है और इसके अंदर आपने जो है गाय के गोबर का इस्तेमाल करना है। नंबर दो, मोगरे के पौधे के लिए आपने पाँच से आठ पीएच वाली मिट्टी का ही इस्तेमाल करें और गोबर की जो है मिट्टी के अंदर जो गोबर, वर्मी कंपोस्ट, कोकोपिट और भुरभुरी मिट्टी को मिलाकर ही अपने प्लांट को रिपोर्ट करना है। मोगरे के प्लांट में एप्सम सॉल्ट मिलाना इसके पोषण के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। इसके लिए आप दो लीटर पानी में एक चम्मच एप्सम सॉल्ट मिलाएँ और अच्छे से इसको मोगरे के प्लांट के ऊपर स्प्रे कीजिएगा। मोगरे के लिए आपको केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करना उसके लिए बहुत सारे फूल भी ला सकता है। इसके लिए आप इसके अंदर एन पी के उन्नीस उन्नीस का भी फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल आपने सेम एप्सम सॉल्ट की तरह ही करना है। दो लीटर पानी के अंदर एक चम्मच आपने एन पी के उन्नीस उन्नीस को मिक्स करना है। और इसके बाद बात करें तो महीने में कम से कम एक बारी पौधे की आपने ट्रिमिंग भी बहुत ज़रूरी जो है तरीके से करनी है। और मोगरे को आपने ऐसी जगह पर रखना है जहाँ दिन भर के अंदर इसको दो तीन घंटे की धूप आती हो। इसको प्रॉपर ओपन terrace पे नहीं रखना है, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका प्लांट जल सकता है और इसके अंदर जो है फ्लावरिंग नहीं होगी। तो मोगरे के प्लांट को सूरज की रोशनी में रखना है और इसको छः से सात घंटे की रोशनी की ज़रूरत भी रहती है। और मोगरे के प्लांट के लिए आपने जो वाटरिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है और अगर आपके मोगरे के प्लांट में कीड़े लगने की समस्या आ रही है तो आप बिल्कुल नॉर्मल सा एक प्रोसेस कीजिए। एक लीटर पानी में बेकिंग सोडा या एक चम्मच शैम्पू या तीन से दो बूंदें इसके अंदर नीम की तेल को मिलाकर छिड़काव करें। ऐसा करने से आपके जो मोगरे के प्लांट के अंदर कीड़े भी हैं जो उनसे वो लगने बंद हो जाएँगे। तो आप भी अच्छी सी एक किस्म का मोगरे का प्लांट लाकर अपने garden के अंदर ग्रो कीजिए और इसको ग्रो करने के बाद आपको जिस प्रकार से मैंने बताया है, मैक्सिमम से मैक्सिमम फ्लावरिंग आपको प्राप्त हो जाएगी। और आप इसको अपनी बालकनी के अंदर रखिए, इसका सफ़ेद रंग का फूल है, देखिए किस प्रकार से बर्ड्स आ रहे हैं इसके अंदर और इसके अंदर फ्लावरिंग होने के लिए रेडी है। बहुत ही शानदार तरीके से इसकी खुशबू रहेगी। आप आपको, आप इसको अपनी गैलरी के अंदर रखिए और आपको शाम के समय जैसे ही आप अपनी छत पे चढ़ेंगे तो इसकी खुशबू से आपका सारा का सारा जो है महक जाएगा।